आज हम बनाएंगे चटपटी chaat chutney. सैंडविच, दाबेली, कचौरी, samosa, वड़ा, ढोकला, सेवपूरी, दही पूरी, ये सब के साथ हम ये चटनी सर्व कर सकते हैं। तो देखते हैं रेसिपी। यहाँ पर मैंने फ्रेश Coriander Leaves लिया है और इसे स्टोर करने का तरीका मैंने मेरे चैनल पे वीडियो अपलोड किया है और इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अभी इसमें वन फोर्थ कप जितना पुदीना डालेंगे। पुदीने को भी हम धनिए पत्ते के जैसे स्टोर कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने green chilli लिया है। यह पैरेट ग्रीन कलर का चिली थोड़ा सा कम तीखा होता है, लेकिन street style chutney बनाने के लिए हमें ये ज़्यादा तीखी वाली यानी कि dark green colour की चिली हम लोग यूज़ करेंगे। मैं यहाँ पर चार से पाँच चिली ले रही हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। अगर स्ट्रीट स्टाइल फूड यानी कि होटल जैसी चटनी बनानी है तो चिली थोड़ा सा हम लोग ज़्यादा ही लेंगे। और यहाँ पर मैंने आधा चम्मच इतना नमक डाल दिया है और आधा चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर डाल देंगे। जीरे को मैंने रोटी बनाने वाले तवे पे हल्का सा रोस्ट कर लिया था और आधा लेमन का जूस डालेंगे और इसे पीस लेंगे। एकदम कम सामान में और फटाफट ये टेस्टी चटनी बन जाती है, तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये चटनी को हम फ्रीज़र में रख के दो महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो बनाइए और एंजॉय कीजिए।